अपिशेक बच्चन और एश्वरिया राय की शादी में अन्बन की खबरें हैं। लंबे समय से दोनों को साथ में नहीं देखा गया है। लेकिन एक वक्त था जब दोनों का रष्टा मजबूत दिखता था। वे एक दूसरे की तारीफ करते नहीं ठकते थे। पुराने एक इंटरव्यू में एश्वरिया ने शादी में एगजिस्ट्मेंट को लेकर बात की थी। बताया कि परफेक्ट रिलेशन्शिप के लिए क्या जरूरी है। फिल्म फेर संग बातशीट में एक्टरस ने कहा काफी सारे एगजिस्ट्मेंट करने पड़ते हैं। काफी देना और लेना पड़ता है। सहमती और असहमती भी होती है। लेकिन ये जरूरी है कि आप दोनों के बीच कम्यूनिकेशन होता रहे। ये एक ऐसी चीज है जिस पर मैंने हमीशा भरोसा किया है। रिष्टे में बातशीट कितनी जरूरी है। इस पर उन्होंने कहा था कि रिलेशन्शिप पर मेरी सोच का अभिशेक सम्मान करते हैं। बातशीट बहुत जरूरी है। क्या ये सब दोस्ती से शुरू नहीं होता। दोस्ती किसके बारे में है। मैं वो नहीं जो कहूँ आज ये बात खत्म करो और इस पर कल से बात नहीं होगी। अगर वो बात कल भी होने की जरूरत है तो मैं कल भी उस पर बात करना पसंद करूँगी। अगर वो चैप्टर आज ही खतम कर सकते हैं तो बहतर हैं। आप एक दूसरे के साथ कैसा समय गुजार रहे हो इसे लेकर open minded होना जरूरी है। अपने पार्टनर के प्रती सम्मान जनक और sensitive होना चाहिए। करेंट स्टेटस की बात करें तो अभिशेक ने एक्टरस को 51 जन्म दिन पर socially vision नहीं किया। इसने दोनों की बीच खटपट को और पुकता किया है। फिलाल आपका इस पर क्या कहना है हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं। कर दो करेंट से को Sum 20 цен कॉड़ कर्सी आपका अधूर Bet युरसे मेंट करेंट से पुकता कॉमेंस मीचक कि inspiringा युर्ण आपका उन्म